इसी के साथ इस मसले पर बात करने के लिए हमारे साथ Sudhanshu Mittal जी जुड़ रहे हैं। सुधांशु जी, यूपी के सपनों को कैसे साकार करेंगे योगी आदित्यनाथ? अभी सात दिन हुए हैं, विरोधी कह रहे हैं सात दिन में अच्छे दिन आने की तस्वीर कैसे दिख रही है आपको?
आज का अगर भाषण गोरखपुर का विरोधियों ने सुना होगा तो मुझे लगता है स्पष्ट हो गया उनको कि इस सरकार के प्रति जो आस्था लोगों में और उत्साह है वो अब रहने वाला है। आज अपने भाषण में देखिए बहुत महत्वपूर्ण चीजें कही। बार बार ये आ रहा था कि भाई ये हिंदू फ्रिंज एलिमेंट्स जो है इनका बोलबाला हो जाने वाला है। आज उन्होंने क्या कहा? उन्होंने कहा कानून की प्रभुसत्ता, किसी भी व्यक्ति को कानून को अपने हाथ में लेने नहीं दिया जाएगा। जो काम करा जा रहा है उसका दुरुपयोग अगर किसी अफसर ने करा तो उससे सख्ती से निपटा जाएगा। तो सारी व्यवस्था में एक जो जिसको अप्रोच अंग्रेजी में शब्द कहता हूं मैं, वो बड़ी स्पष्ट अप्रोच है कि कानून की प्रभुसत्ता, हर एक के साथ न्याय और तुष्टिकरण की राजनीति नहीं करनी है।
हम्म हम्म। राजकुमार जी, सुधांशु जी को आप सुन रहे हैं कि जिन्होंने आज योगी आदित्यनाथ का भाषण सुना होगा उन्हें स्पष्ट हो गया होगा कि कैसे सपने पूरे होने वाले हैं उत्तर प्रदेश के।
और तुष्टिकरण तुष्टिकरण
लगातार हम हर घंटे पर एक सवाल उठा रहे हैं, क्या बूचड़खानों पर रोक योगी राज को सियासी लाभ देगी? इस पर हमारे जो दर्शक अभी हमारे इस कार्यक्रम को देख रहे हैं, हैशटैग सुपर योगी से आप Twitter पेज पर और Facebook पेज पर न्यूज 18 इंडिया के अपनी राय साझा कर सकते हैं। आपकी जो राय होगी वो हम इस कार्यक्रम में दिखाएंगे। मैं सीधा सवाल आपसे करना चाहती हूं सुधांशु जी, क्या बूचड़खानों पर रोक योगी राज का सियासी लाभ लेने का एक तरीका है?
नहीं नहीं, इसमें आप हर चीज में सियासत ना देखें। एनजीटी के आदेश दो साल से लागू नहीं हो रहे थे। इन्होंने क्या कहा? इन्होंने कहा जो एनजीटी का आदेश है जिससे ये सारे गैर कानूनी चल रहे हैं, क्योंकि कानून की प्रभुसत्ता चलनी है, इसलिए जो है वो कानून का उल्लंघन किसी का बर्दाश्त नहीं होगा और वही करा जा रहा है।
हम्म।
उन्होंने, मैंने फिर कहा कि किसी भी निर्दोष के साथ जाति नहीं होनी चाहिए, बार बार कहा। और अगर इसका राजनीतिक करण ही हर एक को देखना है तो देखता रहे। उनकी दृष्टि से उन्होंने कहा मैं ना जात देख रहा हूं, ना पात देख रहा हूं, ना धर्म देख रहा हूं, मैं सिर्फ कानून की प्रभुसत्ता देख रहा हूं। मैं देख रहा हूं कि उत्तर प्रदेश की जनता के हित में जो जो कार्य मुझे करने हैं वो मैं करूंगा। उन कार्य करने में मैं कोई जात पात और धर्म नहीं देखने वाला हूं।
रामकृपाल जी, क्या वाकई सच्चाई यही है?
मुझे लगता है ऐसी
बूचड़खानों पर योगी राज में जिस तरह के एक्शन लिए जा रहे हैं उसमें यह भी आरोप लग रहा है कि कई ऐसे बूचड़खानों को भी निशाने पर लिया जा रहा है जो सही तरीके से चल रहे हैं, तो क्या
घर में उठ के।
देखिए, मैं इसलिए उस पर अपनी प्रतिक्रिया नहीं देना चाहता क्योंकि जनता ने इनको प्रतिक्रिया दे दी है।
हम्म।
इनके वायदे और इनके कार्य और कार्य की शैली सबका जनता ने ही मूल्यांकन कर दिया।
हम्म। हम्म।
अगर जो ये कह रहे हैं वो करा होता तो जनता क्यों नहीं चुन लेती इनको?
हम्म।
तो देखिए, मैं जनादेश का बड़ा सम्मान करता हूं और उस जनादेश का अगर हम लोग मतलब समझना चाहें तो समझे, नहीं समझना चाहे राजकुमार जी को छूट है, वो जो भी समझना चाहे।
शेष नारायण जी, जैसा कि सुधांशु जी कह रहे हैं, सुधांशु जी मैं आ रही हूं आपके पास, और अनिला जी।
प्रश्न फिर ये है, मैं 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 जो है आज क्योंकि योगी जी और योगी जी के बारे में चर्चा चल रही है, इसलिए इन्होंने पंजाब में क्या करा क्या नहीं करा उसकी चर्चा करके मुझे लगता है इस चर्चा से हम लोग भटक जाएंगे।
हम्म।
मैं उसमें नहीं जाना चाहता, मैं तो सिर्फ ये कहना चाह रहा हूं, नहीं नहीं, मैंने कहा ना कि कमेंट बड़े तीखे हो जाएंगे, छोड़ दीजिए।
लेकिन मैं चाहूंगी कि आप इस पर कमेंट जरूर करें।
मतलब ये नई नई सरकार आई है,
बिल्कुल मैं चाहती हूं कि आप करें।
मैं कमेंट करना चाहता हूं इनके बाद।
नहीं मैं मैं कह रहा हूं नई नई, नई सरकार आई, सुनिए सही, नई सर, नई सरकार, नई सरकार आई है, हाँ नहीं नहीं,
राजीव जी आ रही हूं आपके पास। सुधांशु जी, सुधांशु जी, नई सरकार की जो तस्वीरें लगातार दिखाई दे रहे हैं हम, वो कह रहे हैं हम तो पंजाब में जो कहते हैं करते हैं, आप बताइए।
मैं कह रहा हूं बहुत अच्छा करते हैं, बहुत अच्छा करते हैं, शुभकामनाएं हैं और बिल्कुल ही अपनी बातों पे खरा उतरे और अच्छा प्रशासन दे, ये कौन नहीं चाहेगा, जरूर करें। अब ये अपनी अपने डंके बजाना चाहे बजाय, मैं मैंने कहा ना कि मैं किसी भी सरकार के बारे में नकारात्मक रवैया रखने वालों के बड़ा खिलाफ हूं कि पहले किसी को काम करने का पूरा मौका दो, क्योंकि जनादेश है।
हम्म।
देखिए, जब हम जनादेश का अपमान करते हैं, जब हम अटकलें लगाना चालू करते हैं, मुझे लगता है जनादेश मिला है। जैसे आज जो है इनका अपना अखिलेश जी का बयान मुझे थोड़ा अनुचित लगा, जिस पद पे वो रहे उस पद की गरिमा के अनुकूल नहीं लगा। उन्होंने कुछ ऐसी टिप्पणियां करी जो एक नववर्तमान मुख्यमंत्री जी
राजकुमार जी, Sudhanshu Mittal किस तरफ इशारा कर रहे हैं वो स्पष्ट है, लेकिन किस तरह से मंत्रियों के झाड़ू लगाने को आप अलग से ही नजरिए से देख रहे हैं, ऐसा क्यों है?
एक टिप्पणी मैं करना चाहता हूं प्लीज।
आपके बयान ऐसे आ रहे हैं जिस पर मौका मिल रहा है BJP को रिएक्ट करने का, वो भी स्ट्रांगली।
देखिए, जब जब केंद्र में Bharatiya Janata Party की सरकार बनी थी तो माननीय मोदी जी ने भी झाड़ू लगवाए थे। उस झाड़ू लगाने का क्या रिजल्ट हुआ?
तो झाड़ू लगाने में बुराई क्या है?
नहीं, कोई रिजल्ट हुआ उसका? वो केवल प्रतीकात्मक, ये प्रतीकों की राजनीति करना चाहते हैं, कोई ठोस कार्य धरातल पर करना नहीं चाहते, कोई जनहित के मुद्दे उठाने चाहते नहीं है। प्रतीकों की राजनीति, एंटी रोमियो स्क्वाड बना दिया, एक चर्चा हो गई मीडिया में, बस बात खत्म हो गई। अम्मा कैलाश मानसरोवर के लिए घोषणा कर दी। और तो कोई जो इन्होंने कहा था कि प्रधानमंत्री मोदी जी चुनाव प्रचार में लगातार उत्तर प्रदेश में ये कहते रहे कि हम सबसे पहले सरकार बनने के बाद किसानों के कर्जे माफ करेंगे। अब किसानों के कर्जे कहां माफ हुए?
सुधांशु जी आ रही हूं आपके पास। हम्म।
तो ये ये दूसरे चीज अब बूचड़ खाने में पड़ गए, कैलाश मानसरोवर में पड़ गए, एंटी रोमियो स्क्वाड में पड़ गए।
हम्म। सुधांशु जी बोलिए, आप अभी सिर्फ प्रतीकों की राजनीति कर रहे हैं।
तो प्रतीकों की राजनीति
पूछ बूचड़ खाने जो गैर कानूनी थे उनको सख्ती से बंद करवाना ये प्रतीकात्मक है क्या? ये कानून की प्रभुसत्ता को स्थापित करना है। राजकुमार जी शायद इन चीजों को समझ नहीं पाएँगे क्योंकि उनके यहाँ कानून के प्रति सम्मान ही नहीं था। एनजीटी कहती रही लेकिन इन्होंने कभी नहीं करा, क्योंकि इनकी राजनीति सारी जात धर्म इसी पे आधारित है।
सुधांशु जी, मैं आपको रोकूँगी यहाँ पर। तस्वीरें सीधे आपको दिखा रहे हैं गोरखनाथ मंदिर की, जहाँ पर योगी आदित्यनाथ अपने प्रशासनिक अमले के साथ गोरखनाथ मंदिर के भीतर दाखिल होते हुए तस्वीर, और आज विशेष पूजा अर्चना का आयोजन उनके लिए है। यहीं पर वो आज रात्रि विश्राम करेंगे। दो दिन का उनका कार्यक्रम है। तमाम जो संत समाज है वो उनका स्वागत करता हुआ।
ने
क्या होगा वो तो बाद में देखा जाएगा, लेकिन ये जो गुंडे जो हैं हर पार्टी के चोला जो पहन लेते हैं, एक शेर नहीं, नहीं एक शेर नहीं, नहीं रामकृपाल भाई का एक शेर जरूर सुनाऊँगा मैं।
शेष जी सुन लेते हैं। सुधांशु जी,
रामकृपाल जी मेरे बड़े आदरणीय हैं, उनके बहुत ही प्रिय शायर हैं रघुपति साहब फिराक, और वो इसी गोरखपुर के हैं और बहुत ही नामवर शायर हैं। उनका एक शेर है, आधे सेकंड में पूरा कर देता हूं। देख रफ्तार इनकलाब फिराक, देख रफ्तार इनकलाब फिराक, कितनी आहिस्ता और कितना तेज। तो इनकलाब की रफ्तार देखो।
सुधांशु जी, इस शेर के साथ आपका जवाब।
और सुधांशु जी से मैं इस पर निश्चित जवाब चाहता हूं।
जहाँ तक आज आपने सुना, योगी जी को ने स्पष्टता से कहा कि कोई भी व्यक्ति होगा, चाहे हमारा होगा या हमारा साथ का नहीं होगा, किसी को भी कानून को अपने हाथ में लेने का हक नहीं होगा और इजाजत नहीं मिलेगी। गुंडा राज से मुक्ति मिलेगी। तो जब गुंडा राज से मुक्ति दिलवानी है तो चाहे हमारी पार्टी का गुंडा हो, चाहे किसी पार्टी का गुंडा हो, या वो गुंडा जो राजनीतिक वस्त्र धारण कर ले सरकार को देख के वो हो, इन सबको किसी को बख्शा नहीं जाएगा। आपको सबको ध्यान होगा कि कल्याण सिंह जी का, कल्याण सिंह जी का,
राजीव जी, सुधांशु जी कह रहे हैं कि आप किसी को बख्शा नहीं जाएगा जो कानून को गलत साबित करने की कोशिश करेगा।
ये बिल्कुल निश्चित रूप से प्रत्येक सरकार इस कार्य को करती है।
भी सुधांशु जी, सुधांशु जी।
अपराध कोई भी हो उसको बख्शा नहीं जाना चाहिए। मैं दो विषयों पर अपनी छोटी छोटी बात करना चाहता हूँ, छोटी छोटी बात करना चाहता हूँ। पहली बात तो कि योगी आदित्यनाथ जी भगवाधारी हैं। भगवा जो है निश्चित रूप से त्याग, क्षमा, शील, मानवता, प्रेम और समानता का प्रतीक है। वो समानता रखे और संविधान में अपनी आस्था रखे, ये हमारी अपील रहेगी उनसे। दूसरी बात, गेहूँ के विषय में उन्होंने बात कही थी, मैं उन्हें याद दिलाना चाहूँगा 2014 में मोदी सरकार ने प्रत्येक स्टेट को ये लिखा था कि बोनस नहीं देंगी स्टेट सरकार। एक तो चिट्ठी लिखी हो प्रधानमंत्री महोदय को, उस चिट्ठी को वापस लेने के लिए पहली बात। गेहूँ के मामले में Uttar Pradesh non decentralised procurement state है, इसका मतलब हुआ कि सारी खरीदारी केंद्र सरकार करती है। तो योगी जी को चिट्ठी लिखनी पड़ेगी मोदी जी को कि
सुधांशु जी, सुधांशु जी,
राजीव जी, राजीव जी,
कृपया पूरा देश, पूरे प्रदेश का जो गेहूँ है वो केंद्र सरकार खरीदे।
राजीव जी अब सुन लेते हैं सुधांशु जी।
तो क्या केंद्र सरकार खरीदेगी गेहूँ?
योगी जी का आभा मंडल आभा मंडल के एक एक अद्भुत आभा मंडल के योगी जी जो स्वामी है, उसका कारण है उनकी त्याग, तपस्या, अर्पण, समर्पण।
क्योंकि पिछली बार भी आठ प्रतिशत गेहूँ खरीदा गया था कुल यूपी का।
त्याग दिया जीवन उन्होंने जन हित के लिए, जन सेवा के लिए।
नहीं, ये तो मैं सहमत हूँ, इस टाइम योगी जी पे बहुत आशा है मोदी जी के मुकाबले।
और जब आँखों में स्वप्न और पेट में आग ऐसी हो, मैं बीच में नहीं बोलता, मैं बीच में नहीं बोलता तो कृपया मुझे बात रखने दे। जिस व्यक्ति के आँख में ऐसा स्वप्न हो और पेट में ऐसी आग हो, और जिसका इस तरह का समर्पण और अर्पण हो और त्याग और तपस्या हो, तो मुझे तो कल्याण सिंह जी और राजनाथ सिंह जी का वो कार्यखंड याद आता है जब स्वर्णिम कार्यखंड था उत्तर प्रदेश की शासन का, जहाँ भ्रष्टाचार पे और गुंडाई पे दोनों पे ऐसी सख्त लगाम लगी हुई थी कि गुंडे जो है यूपी छोड़ छोड़ के दूसरे स्टेटों में भाग गए थे।
मैं कुछ आंकड़े देना चाहता हूँ,
और मैं आपको विश्वास दिलवा दूँ कि यहाँ के जितने सामाजिक तत्व हैं ना, कुछ दिनों में वो सब यूपी छोड़ छाड़ के सब भाग जाएँगे।
राजकुमार जी, सुधांशु जी की बात को आपने सुना है, एक सुंदर सपना देख रहे हैं योगी आदित्यनाथ उत्तर प्रदेश के लिए।
और राजकुमार जी के लिए एक आखिरी शेर मैं सुना दूँ। रा, राजकुमार जी आपके लिए शेर है, हम
मैं एक छोटी टिप्पणी करना चाहता हूँ सुधांशु जी के बाद।
राजकुमार जी,
सितम तेरे हंस हंस के सहे जाएँगे, तू खुदा है तुझे हर बात रवा है यारो।
राजकुमार जी,
शेर मैं भी सुना देता हूँ आपको। ये गरीबी से हमारी फैसला कुन जंग थी, फिर कहाँ से बीच में मस्जिद और मंदिर आ गए। जिनके चेहरे पर लिखी थी जेल की ऊँची फसील, राम नाम ओढ़ के संसद के अंदर आ गए। और जहाँ तक ख्याल है सुधांशु जी से जितनी बार आपने सवाल किया है उतनी बार उन्होंने दो बातें कही हैं कि कानून का राज होगा, गुंडा राज खत्म किया जाएगा, सबको न्याय मिलेगा।
ये आप ये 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 आप प्रश्न अपने आप से करिए।
ये तो हर सरकार कहती है, हर नेता कहता है, कोई नेता ये कहता है कानून हाथ में लेंगे, नागरिक को कानून में हाथ लेने का अधिकार होगा। आप एक ही बात बार बार रिपीट कर रहे हैं, ये कोई भी नेता या कोई भी सरकार, कोई भी मुख्यमंत्री ये कभी कहता है कि हम कानून हाथ में लेने की इजाजत
तो क्या कहना चाहिए?
सुधांशु जी आपका लास्ट कमेंट इस पर, आपको कहीं जाना है, आप लास्ट
देंगे?
हाँ, आप आप जी, आप लोग कहते थे हम करके दिखाएँगे, फर्क ये है क्योंकि दोनों की नियतों में फर्क था।
कमेंट कीजिए जल्दी से इस पर। हाँ
आपकी नियत जो थी वो धर्म और जाति के आधार पर लोगों के बीच में बांटने की थी। हमारी हमारी नियत स्पष्ट है, सबका साथ सबका विकास, किसी का तुष्टिकरण नहीं, और हर एक हर एक को कानून की प्रभुसत्ता को स्वीकारना होगा। ये नियत का फर्क है, वाक्यों का फर्क नहीं है। वाक्यों और नियत में ही तो जमीन आसमान का अंतर है, तभी तो जनता ने हम पे विश्वास करा है और आपको जो है नकारा है।
ठीक है, ठीक है, मुझे कुछ तस्वीरें दिखानी है सुधांशु जी, आपका शुक्रिया। राजीव जी, राजीव जी आपका भी शुक्रिया। मुझे कुछ तस्वीरें जरूरी दिखानी है, छह तस्वीर अपने।